नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, बिना कहीं गए हुए घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप के माध्यम से मात्र पांच मिनट में किसी का भी Birth Certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप बिना कहीं गए हुए Birth Certificate apply करना चाहते हैं बहुत ही आसान तरीका से, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। और Birth Certificate apply करने के बाद खुद से ही आप Birth Certificate को डाउनलोड कर सकते हैं, कहीं भी आपको जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। तो कैसे अप्लाई करना है, कैसे डाउनलोड करना है, क्या इसका प्रोसेस है, सब कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया। उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। भारत सरकार के ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सर्च बॉक्स। सर्च बॉक्स में टाइप करना है Birth Certificate apply. तो यहाँ पे देखिए हमने टाइप कर लिए हैं Birth Certificate apply और यहाँ पे दिख जाता है सर्च। सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जितने स्टेट में Birth Certificate online apply होना शुरू हो गया है उसका लिस्ट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं कि उड़ीसा के लिए है, झारखंड के लिए है, यहाँ पे आपको देख लेना है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि वेस्ट बंगाल के लिए। इसी प्रकार से दोस्तों आप जिस स्टेट का Birth Certificate apply करना चाहते हैं उस स्टेट पे आपको क्लिक करना है। अगर इस लिस्ट में अगर आपका स्टेट का नाम शो नहीं कर रहा है तो यहाँ पे दिख जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, यहाँ पे आपको चेक कर लेना है। फिर भी अगर आपका स्टेट का नाम यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तो दोस्तों उसके लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना है, फिर हम बताएंगे आगे कि किस प्रकार से अप्लाई करना है। तो चलिए किसी एक लिंक पे हम क्लिक करते हैं। स्टेट का ऑफिशियल पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ऑनलाइन सिटीजन सर्विस, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे सबसे पहले अपना एरिया को सिलेक्ट करना है कि आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं या फिर अर्बन से करते हैं, यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट के नेम को सिलेक्ट करना है। इस प्रकार का एक नोटिफिकेशन यहाँ पे शो हो जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे दिख जाता है कट, कट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए दो सर्विस देखने के लिए मिल जाता है, Birth Certificate apply करने के लिए और डेथ सर्टिफिकेट अप्लाई करने के लिए। दोस्तों इस पोर्टल से आप Birth Certificate के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं, करेक्शन भी कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं।
इसी प्रकार से आप डेथ सर्टिफिकेट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। डेथ सर्टिफिकेट में किसी भी प्रकार का करेक्शन कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों घर बैठे Birth Certificate apply करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। Birth Certificate online apply करने के लिए इस प्रकार का एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे बच्चा का डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है। इस बॉक्स में M C T S registration I D number को टाइप करना है और ये I D number आपको मिला होगा। जब आप बच्चा को इंजेक्शन दिलाने गए होंगे आंगनबाड़ी में तो आपको वहां पे इंजेक्शन दिलाने वाला एक मिला होगा कार्ड, उस पे आपको जो है कि M C T S registration I D number दिया हो रहता है, इस पर आपको टाइप करना है। अगर आपको पता नहीं है तो इस बॉक्स को आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चाइल्ड का फर्स्ट नेम को टाइप करना है, चाइल्ड का मिडिल नेम है तो इस बॉक्स में टाइप करना, नहीं तो इस बॉक्स को छोड़ देना है। इस बॉक्स में चाइल्ड का लास्ट नेम को टाइप करना है, यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट करना है। उसके बाद इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले जो है कि फादर्स नेम को टाइप करना है, फर्स्ट नेम, मिडिल नेम है तो इस बॉक्स में टाइप करना है, अगर नहीं तो इसे आप छोड़ सकते हैं। इस बॉक्स में फादर्स नेम का लास्ट नेम को टाइप करना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे सबसे पहले आईडी प्रूफ आपको सिलेक्ट करना है फादर्स का, तो इस वाले पे क्लिक करना है। फादर्स के पास जो भी डॉक्यूमेंट होगा यहाँ सेलेक्ट करना है। तो चलिए मेरे पास आधार कार्ड है, आधार कार्ड को सिलेक्ट करेंगे। इस बॉक्स में आधार नंबर को टाइप कर लेना है। अगर आप टाइप नहीं करना चाहते हैं तो इस बॉक्स को आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मदर्स नेम टाइप करना है, फर्स्ट नेम को टाइप करना है, मिडिल नेम है तो टाइप करना है, नहीं तो इस बॉक्स को छोड़ सकते हैं। यहाँ पे लास्ट नेम को टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आईडी प्रूफ आपको सिलेक्ट करना है मदर्स का, तो चलिए इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट होगा सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आईडी नंबर को टाइप करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दूसरा स्टेप का पेज ओपन हो जाता है जिसमें एड्रेस डिटेल्स को फिलअप करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे फिलअप आपको करना है परमानेंट एड्रेस, तो यहाँ पे आपको सब फिलअप कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से स्क्रॉल डाउन करना है। तो इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पे जो है कि अपना एड्रेस डिटेल्स पूरा फिलअप आपको फिलअप कर लेना है। फिलअप करने के बाद जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पे दिख जाता है नेक्स्ट, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों फिर तीसरा स्टेप का पेज ओपन हो जाता है, इसमें अदर डिटेल्स को फिलअप करना है। जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो उसके बाद जो है कि चौथा स्टेप का पेज ओपन हो जाता है, जिसमें डॉक्यूमेंट डिटेल्स आपको फिलअप करना है, कुछ डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। उसके बाद जैसे आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों फिर आपको कैप्चा कोड को फिलअप करना है, डिक्लेरेशन फॉर्म को एक टिक आउट करना है। उसके बाद दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है, ओटीपी को आपको फिलअप करना है। जैसे फाइनल सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो Birth Certificate के लिए जो है कि अप्लाई यहाँ से हो जाता है और आपको एक रिसिप्ट मिल जाता है, उसे डाउनलोड करके रख लेना है। Birth Certificate का स्टेटस चेक करने के लिए या फिर डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे दिख जाता है इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
और यहीं से आप स्टेटस को चेक कर सकते हैं और यहीं से आप Birth Certificate को बहुत ही सिंपल तरीका से डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आप Birth Certificate में करेक्शन करना चाहते हैं तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आपका स्टेट का नाम शो नहीं कर रहा है तो ब्राउजर में टाइप करना है बर्थ रजिस्ट्रेशन। जैसे सर्च के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो फर्स्ट वाला जो लिंक दिख रहा है इसी लिंक के ऊपर क्लिक कर देना है। और इस पोर्टल के माध्यम से जो है कि आप पूरे भारत के लिए Birth Certificate के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इस पोर्टल से Birth Certificate के लिए अप्लाई कैसे किया जाता है उसके लिए ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। वीडियो का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस प्रकार से आप जो है कि Birth Certificate के लिए अप्लाई कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं।